Hello everyone, welcome to jaishi tarot। और आप सब लोग I hope कि सभी के सभी अच्छे होंगे, बेहतर कर रहे होंगे अपनी लाइफ में। आज हम देखेंगे कि आपकी जो सोल है वो आपको क्या मैसेज देना चाह रही है और एंजल्स की तरफ से आपके लिए क्या गाइडेंस है। तो हम पहले देखेंगे कि आपके सोल का क्या मैसेज है आपके लिए। सो प्लीज़ गाइड कीजिएगा एंजल्स, प्लीज़ गाइड कीजिएगा angels. Okay, Ten of Sword, Justice, Two of Cups, okay, King of Pentacles. Hope आपको नज़र आ रहे होंगे। यहाँ पर मैं अगर बात करूँ आपकी सोल का आपके लिए मैसेज है, तो आपके लिए पहला मैसेज तो ये है, आप जितने भी नेगेटिविटीज़ में हैं, जितने भी नेगेटिविटीज़ में हैं उसको एंड करें। खुद को पेन में ना रखें। आपका जो माइंड है, बॉडी है, जो सोल है वो पेन में है। तो आपकी सोल क्या कह रही है, मुझे पेन में मत रखो, क्योंकि जाहिर सी बात है हम खुद को पेन में रखते हैं तो तकलीफ़ हमारी बॉडी को ही होती है, माइंड को ही होता है, डिस्टर्बेंस होती है, हम परेशान रहते हैं। तो <coughs> सॉरी, आपके जो सोल का मैसेज है कि आप परेशान करना खुद को बंद करें। परेशान जब तक आप करेंगे खुद को, आप उस चीज़ पर आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे जहां पर आप बढ़ना चाह रहे हैं। <clears throat> उस पाथ पर आप जो आपको अचीवमेंट चाहिए, जो आपको अपनी लाइफ में चीज़ें चाहिए, उस तक आपको पहुंचने में कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। क्यों? क्योंकि आप दर्द में जी रहे हैं, आप दर्द को पाल रहे हैं, आप दर्द को खाना खिला रहे हैं, नेगेटिविटीज़ को खाना खिला रहे हैं, नेगेटिविटीज़ को खुद को अंदर समा रहे हैं। यहाँ पर आपके लिए सोल का एक मैसेज ये भी है कि आप उन चीज़ों को ख़त्म करें, चीज़ें देखें क्या सही है मेरे लिए, मेरे लिए जो मैं कर रहा हूँ, कर रही हूँ वो मेरे लिए सही है, क्या मुझे इससे फ़ायदा हो रहा है, क्या मुझे उससे वो रिज़ल्ट मिल रहे हैं जो मुझे मिलने चाहिए? नहीं, नहीं मिल रहे। एक बार खुद से सवाल करें और देखें उसका जवाब क्या आ रहा है, हाँ या ना। <clears throat> वो पेन आपको खुशियाँ दे रहा है जिस पेन को आप पाल रहे हैं। सोल का मैसेज आपके लिए एक ये भी है कि देखिए कर्म, हमारे कर्म हमारा एंड करेंगे लाइफ में, जैसे भी हम कर रहे हैं, वो चाहे मैं हूँ, आप हो, कोई भी है। आप अपने कर्म पे ध्यान दें, अपने थॉट्स पर ध्यान दें, अपने चीज़ों पर ध्यान दें यहाँ पर, ताकि जिस भी सिचुएशंस में आपको लग रहा है कि मैं नहीं निकल पा रहा हूँ या नहीं निकल पाऊँगी, उसमें आपको एक डायरेक्शन मिले। ध्यान दें, फोकस्ड करें। आपके सोल का मैसेज है कि आपके साथ न्याय होगा और ज़रूर होगा, लेकिन आप पहले खुद को तैयार तो करें उस न्याय के लिए। आप पहले खुद को रेडी तो करें उस न्याय के लिए, जिस न्याय को आप ढूंढ रहे हैं, जिस न्याय को आप अपने लाइफ में पाना चाहते हैं, चाहे वो सक्सेस आपके करियर की हो, आपके रिलेशनशिप की हो, किसी की भी हो। लेकिन सबसे पहले आपको यहाँ पर खुद को उस चीज़ में लाना पड़ेगा आपको। ओके, तो सोल का मैसेज आपके लिए यहाँ पर ये है। एक मैसेज यहाँ पर ये भी है कि आप <clears throat> stability की तरफ हैं, स्टेबिलिटी की तरफ हैं, लेकिन यहाँ पर आपको पहचानने की ज़रूरत है कि यस, ये स्टेबिलिटी मेरे लिए है तो बहुत अच्छी, बहुत ज़्यादा मेरे लिए सक्सेसफुल रह सकती है, बट मैं इस सक्सेसफुल को कितना ले पा रही हूँ या ले पा रहा हूँ। Beautiful energy, king of pentacles, जो आपको खुशियों से भरता है, जो आपको फुल विशेष को फुलफिलमेंट करता है, आपको पैसों से फुलफिलमेंट करता है, सब चीज़ों से एक ब्यूटीफुल पॉजिटिव कार्ड। लेकिन इसको पाने के लिए पहले आपको इसे ख़त्म तो करना होगा ना। आप जब तक इस एनर्जी में रहेंगे आपको ये एनर्जी कैसे मिलेगी? तो सोल का मैसेज ये है कि अगर आप अपने लाइफ में सक्सेस चाहते हैं किसी भी चीज़ में, रिलेशनशिप में, अदर चीज़ में, अपने ऑफिस में, अपनी चीज़ों में कम्युनिकेट करें। कम्युनिकेट करने को यहाँ पर बोला जा रहा है कि कम्युनिकेशन को बेहतर करें, अपनी स्टेबिलिटी पर ध्यान दें, अपने रिलेशनशिप पर फोकस्ड करें, ध्यान दें, एक्शन लें, हाँ, क्लियर करें अपनी चीज़ों को, पाथ अपना क्लियर करें, अपनी मेंटालिटी को जो है डिस्टर्ब ना होने दें, अपने माइंड को प्रोग्राम नेगेटिव थॉट से ना होने दें। ओके, जेस्चर आपका होगा लेकिन आप बैलेंस तो करें चीज़ों को। यहाँ पर भी बैलेंस है और ये भी आपसे बोल रहा है कि बैलेंस करें, मर्ज करें, खुद को अदर लोगों के साथ मर्ज करने की कोशिश करें, इन्वॉल्व करने की कोशिश करें, इस ऊर्जा से खुद को बाहर निकालें, क्योंकि ये तकलीफ दे रही है आपकी सोल को, और आपकी जो सोल है वो ढूंढ रही है ये खुशियाँ, स्टेबिलिटी।
चारों तरफ जैसे कहना कि हरियाली ही हरियाली, तो ये है वो। तो सोल आपकी मैसेज में ये ढूंढ रही है, इसको ढूंढ रही है, लेकिन आप हैं अभी इसमें, तो इससे बाहर निकल के बाहर आइए। आपके साथ जेस्चर होगा, बैलेंस करिए चीज़ों को, अपने थॉट्स को क्लियर करिए, अपनी चीज़ों को मर्ज करना सीखिए, शेयर करना सीखिए। अगर आप डिस्टर्ब हैं, आप अपने मन की बात नहीं कह रहे हैं किसी से, तो उसको कहना सीखिए, कहिए, उससे क्या होगा, आपका मन हल्का होगा, आपको हो सकता है कोई रास्ता भी दिखाई दे। तो यहाँ पर आपकी सोल का मैसेज ये भी है एक कि धैर्य रखें। यहाँ पर ये रिलेशनशिप के लिए मैसेज है कि धैर्य रखें। अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं अपने रिलेशनशिप को लेकर, तो थोड़ा सा धैर्य रखें, चीज़ें होंगी, जस्टिस होगा। अगर कार्मिक चीज़ें हैं तो वो एंड होंगी। अगर आप आपकी लाइफ में आगे है तो मिलेगा आपको, डेफिनेटली मिलेगा, लेकिन आपको यहाँ पर थोड़ा सब्र रखने की ज़रूरत है, खुद को थोड़ा सा ओपन करने की ज़रूरत है, इस ऊर्जा में आने की ज़रूरत है, एक्शन लेने की ज़रूरत है, सोचने की ज़रूरत है। इनोवेट करिए अपने आप को, खुद को इनोवेट करिए, खुद को कुछ नया ताज़ा बनाइए, ताकि हम एक हेल्दी ऊर्जा में रह सकें। तो सोल आपकी ये कह रही कि मुझे दर्द में नहीं रहना, मुझे इस ऊर्जा में रहना है या इस ऊर्जा में रहना है, <clears throat> इस ऊर्जा में हरगिज़ नहीं रहना है यहाँ पर। तो ये आपके लिए सोल मैसेज है। एक कार्ड मैं और लूँगी, देखते हैं क्या क्या। ओ my God, देखिए देखिए, मैंने कहा ना कि आपकी सोल को King of Pentacles and Ten of Pentacles, beautiful energy, ये चाहिए आपकी सोल को। और देखिए 10 विद 10, स्टार्ट कहाँ से हुआ है 10 से, एंड एंड कहाँ से है 10 से। ये दर्द से निकल कर आपको इस खुशहाली में आने की ज़रूरत है। ये है आपकी सोल का मैसेज। ये पसंद करेंगे या ये पसंद करेंगे, आप अपने आप से पूछिए। ये पसंद करेंगे जहाँ पर खुशियाँ हैं, जहाँ पर पैसा है, जहाँ पर लग्जरी है, जहाँ पर ब्यूटीफुल फैमिली है, रिलेशनशिप है, ये पसंद करेंगे या ये पसंद करेंगे जहाँ पर सिर्फ पेन है, तकलीफ़ है, दर्द है, प्रॉब्लम्स हैं, नेगेटिव वाइब्स हैं और पता नहीं क्या क्या है इस कार्ड के साथ। और इस कार्ड के साथ खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। तो आप क्या पसंद करेंगे, दर्द या खुशियाँ, पेन, ये मेंटली पेन या जो आप अपने जीवन में अचीव करना चाहते हैं वो। ओके, I hope कि आपको कुछ गाइडेंस मिल रही होगी यहाँ पर। देखते हैं आपके लिए एंजल्स की तरफ से क्या मैसेज है। प्लीज़ गाइड कीजिएगा एंजल्स, मेरे व्यूवर्स के लिए क्या मैसेज है यहाँ पर।
ओके, प्लीज़ गाइड कीजिएगा। <clears throat> Shuffle करके मैंने चार्ज करके रखा हुआ है इनको पहले से। Do you need to add a little pizzazz to your life? Have you been feeling tired lately? देखिए मैंने कहा ना, it is time to take step to improve your endurance and overall health. Get your energy centers recharge and renew your passion for living a vibrant, vibrant life. देखिए मैसेज भी आपके लिए वही आया है, खुद को रिचार्ज कीजिए, खुद को एनर्जाइज कीजिए, खुद को एक्शन लीजिए, खुद को इस एनर्जी से बाहर निकालिए। आपके लिए देखिए मैसेज भी वही आया है कि इस ऊर्जा से बाहर निकलकर खुद को इम्प्रूव कीजिए। मैंने कहा ना, इनोवेट कीजिए खुद को, खुद में कुछ बदलाव दीजिए, खुद को उस ऊर्जा से बाहर निकालिए जो कि आपको परेशान कर रही है। आप ये अफर्म भी कर सकते हैं, vital life force flows vibrantly through me. I am strong and healthy. I am grateful for my energetic passion for life. I am self motivated to be productive. I am abundant. I am safe. आप इसे अफर्म भी कर सकते हैं। और देखिए मैसेज भी आपके लिए वही निकल कर आया है। कंप्लीट कीजिए, एक बेहतर कंप्लीशन में जाइए। इस कंप्लीशन में जाना पसंद करेंगे, इस कंप्लीशन में जाना पसंद करेंगे। चेंजेस तो आपको लाने ही होंगे। आपकी सोल आपसे यही बोल रही कि चेंजेस लाएं, इम्प्रूवमेंट लाएं अपने अंदर, ज़रूरी बदलाव लाएं, हेल्दी बदलाव लाएं, ताकि आप हेल्दी रह सकें। ये हेल्दी ऊर्जा नहीं है, ये हेल्दी ऊर्जा है। ओके, तो आप I hope कि आपको कुछ गाइडेंस मिली होगी यहाँ पर, आपकी जो सोल का मैसेज है वो आपको मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, timeless reading है, आप इसे कभी भी देख सकते हैं। So take care all of you guys, bye bye.